Hello friends, welcome back to the Ganga Muhurat channel. Comment box में हर हर महादेव लिखना ना भूलिएगा। आज का टॉपिक है गर्भवती महिलाओं को, यानी कि pregnancy में mehndi लगाना चाहिए या नहीं, बालों पे या फिर अपने हाथों पे। क्यों नहीं लगाते हैं mehndi, बुजुर्गों का क्या कहना है, साइंटिफिक रीजन क्या होता है, ये दोनों बातों पे हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे बुजुर्गों की बातें। तो पहले के जो लोग होते थे वो हमें कहते थे, उनका सलाह मशवरा हमेशा होता था कि pregnancy के दौरान पे हमें mehndi नहीं लगाना चाहिए। क्यों नहीं लगाना चाहिए? तो उन्हें लगता था कि जो नेगेटिविटी है, जो आत्माएँ होती हैं, भूत प्रेत होते हैं, वो mehndi की जो स्मेल होती है, जो सुगंध होती है, उससे अट्रैक्ट होते हैं और उसके बाद वो हमारे शरीर पे हावी हो जाते हैं, जिससे हमें काफ़ी नुकसान पहुंच सकता है। यहाँ तक कि परफ्यूम लगाने की भी मनाही होती है pregnancy के दौरान, क्योंकि हम उन चीज़ों को नहीं देख पाते हैं। लेकिन ये जो पुरानी मान्यताओं के अनुसार हमें उनकी बातों को मानना भी चाहिए। अब हम जानेंगे साइंस क्या कहता है mehndi लगाने के विषय में। साइंस की माने तो mehndi में आजकल की जो मेहंदियाँ आती है वो केमिकल बेस होती है, जो हमारे स्किन को हार्म करती है। या हम बालों में लगा रहे हैं या फिर हम हाथों में लगा रहे हैं, हमारे स्किन से कांटेक्ट कर वो हमारे ब्लड्स में मिक्स हो जाती है, जिससे कि हमें बहुत सारे डिजीज़, बहुत सारी स्किन एलर्जी हो जाती है और हमारे बच्चे पर भी असर पड़ता है। इसीलिए साइंस भी यह कहता है कि हमें mehndi नहीं लगानी चाहिए। पर हमारी इच्छा बहुत होती है कि हम mehndi लगाएं, यहाँ तक कि Godh bharai जैसे बड़े-बड़े फंक्शन हो गए, बीच में करवा चौथ का त्यौहार आ गया, तो mehndi लगाने की इच्छा तो होती ही है। उसके लिए आपको क्या करना है, अगर आपके आसपास कोई mehndi का पेड़ है तो उसका पत्ता पीसकर आप लगा सकते हैं। अगर आपके घर में किसी ने अलाउ किया हो तो, अगर किसी ने मना किया है, आपके घर में जो बुजुर्ग हैं या फिर आपके आसपास के लोग जो मना कर रहे हैं, तब ऐसा काम ना करें। आजकल तो बाज़ार में रेडीमेड mehndi का स्टिकर्स आता है, आप अपने पूजा पाठ में या फिर किसी त्यौहार में, Godh bharai में उसी स्टिकर्स को हाथ पे लगाएं और एक दो घंटा के बाद उसे निकाल देंगे। इससे आपका शौक़ भी पूरा हो जाएगा और mehndi जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करने वाली थी, चाहे वह स्किन एलर्जी हो या फिर नेगेटिव एनर्जी, इससे आप बच सकते हैं। बुजुर्गों का मानना भी रह जाएगा और साइंस की बातें भी रह जाएगी और हमारा शौक़ भी पूरा हो जाएगा। पर अगर फिर भी आपको mehndi लगानी है और आपका बहुत मन कर रहा है कि आप स्टिकर mehndi नहीं लगाना चाहती हैं, तो आप ऑर्गेनिक mehndi का यूज करें, पेड़ की पत्ती वाली mehndi का यूज करें और उसे यूज करने से पहले अपने थोड़ा सा ट्रायल ज़रूर ले लें। पहले आप किसी हाथ के किसी पार्ट में आप उसे लगा कर देखें, अगर वह आपको स्किन एलर्जी नहीं देती है तो फिर ही आप उसे लगाएं। Godh bharai रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियोज बनाए हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे ज़रूर देखिएगा।
अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझे ज़रूर कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर करूँगी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को like, share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.